YouTube पर इस तरह की short video काफी ज्यादा वायरल हो रही है और बहुत से क्रिएटर इस तरह की शॉर्ट वीडियोस बना के मिलियंस में व्यूज गेन कर रहे हैं। ये चैनल्स दूसरों के पॉडकास्ट और इंटरव्यूज को download करके उसमें जो सीरियस या फनी पार्ट होता है उसे कट करके बस ऊपर से सबटाइटल डाल के upload कर देते हैं और लाखों में व्यूज गेन करते हैं। अब आपका भी ये सवाल होगा कि ये कहाँ से video लाते हैं, कैसे सबटाइटल जनरेट करते हैं, इसका फुल प्रोसेस क्या है। मैं आपको इन चार स्टेप से बताऊंगा कि कैसे आप इस तरह की video बना सकते हो, तो video को लास्ट तक जरूर देखना। इसका फर्स्ट स्टेप है follow all podcast channels. YouTube पर जितने भी पॉडकास्ट चैनल्स है आपको उन्हें फॉलो करना है और आपको वहां से वीडियोस को download कर लेना है। ये तो था फर्स्ट स्टेप। अब second step, editing video clip. जो पॉडकास्ट आपने download करा है उसमें जो सीरियस या फनी पार्ट होगा उसे कट कर लेना है। इसके लिए आप काइनमास्टर या प्रीमियम प्रो का यूज कर सकते हैं। मैं अभी ये video फोन से बना रहा हूँ तो मैं काइनमास्टर का यूज करूंगा। यहाँ पे आपको short video का साइज ले लेना है जो कि नाइन बाई सिक्सटीन होता है। उसके बाद उस पॉडकास्ट को यहाँ इंपोर्ट करना है। इसके लिए आप ऊपर मीडिया पर टैप करें, जिस भी फोल्डर पर वो video है उसे ओपन कर लें एंड टैप। अब इस video को जूम कर लेना है short video के साइज के अकॉर्डिंग। इसके लिए साइड में जो सेकंड ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है। अब इस इक्वल टू वाले साइन पर टैप करें, जिससे इस video की starting and ending position same हो जाएगी। video को फुल जूम कर लेना है। अब जितनी आपको ये video चाहिए उतनी कट कर लेनी है। यहाँ तक ये video ठीक है। कट करने के लिए नीचे video की टाइमलाइन पर क्लिक करें और साइड में जो फर्स्ट ऑप्शन है उस पर टैप करें एंड नीचे trim to right of play head पर क्लिक करें। अब इस video को एक्सपोर्ट कर लेना है। इसके लिए लेफ्ट साइड पर इस आइकन पर क्लिक करना है एंड एक्सपोर्ट पर क्लिक करना है। अब बात करते हैं थर्ड स्टेप की, जो कि है video subtitle. अब एडिट की हुई video का सबटाइटल जनरेट करना है। इसके लिए क्रोम पे जाए और vid dot I O website search करें। पहली वेबसाइट पर क्लिक करें, स्टार्ट टू फ्री पर क्लिक करना है और फिर कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अपलोड ए फाइल पर क्लिक करें और यहाँ पे जो एडिट की हुई video को upload करें। आपको लेफ्ट साइड पे बहुत सारे टूल दिख रहे होंगे। यहाँ पे लिखा है सबटाइटल्स, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद ऑटो सबटाइटल पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेनी है। मैंने यहाँ पे हिंदी सेलेक्ट करी है। उसके बाद क्रिएट ए सबटाइटल पर क्लिक करें और कुछ सेकंड पे आपके सबटाइटल क्रिएट कर देगा। video के सबटाइटल पर जो भी मिस्टेक्स है उसको आपने ठीक करना है और इन सबटाइटल को वॉइस से मैच कर लेना है। सबसे पहले हम इसका फॉन्ट चेंज करते हैं। इसके लिए आपको स्टाइल पर क्लिक करना है। यहाँ से आप फॉन्ट चेंज कर सकते हैं। ये फॉन्ट साइज है, यहाँ से आप कलर चेंज कर सकते हैं। कलर हम रखेंगे व्हाइट। इन पर आप एनिमेशन का यूज भी कर सकते हो। यहाँ पे बहुत फॉन्ट एनिमेशन मिल जाएंगे, लेकिन मैं इनका यूज नहीं करूंगा क्योंकि मैं इसे अपने तरीके से डिजाइन करूंगा। इसके लिए मैं एलिमेंट्स में जाता हूँ और ये प्रोग्रेस बार में से किसी एक को सिलेक्ट कर लूंगा। अब इसे फॉन्ट के पीछे अच्छे से सेट कर लेना है। इसके दो कलर हैं, इसे मैं चेंज कर सकता हूँ। पहले कलर को मैं रेड करूंगा और दूसरे को मैं ब्लैक कर देता हूँ। तो ये कुछ इस तरह का बनेगा और जब ये प्ले होगा तो कुछ इस तरह से दिखेगा, जो कि बहुत ही ज्यादा औसम है। अब ऊपर मैं डन पर क्लिक करूंगा, फिर एक्सपोर्ट video. ये video एक्सपोर्ट हो गई है, पर इसे download करने के लिए मुझे साइन अप करना पड़ेगा। इसके लिए आपको कुछ डिटेल भरनी होगी, जैसे कि आपका नाम को पर्सनल यूज कर देना है, अनदर अनदर एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इस वाले ऑप्शन को स्किप कर देना है। फिर आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। ये सारे प्रीमियम प्लान है जिसका यूज आप कर सकते हो, पर हमें फ्री पर क्लिक करना है तो गेट स्टार्ट पर क्लिक करें। उसके बाद आपको दोबारा अपनी video पर क्लिक करना है। फिर आपको इस वाले आइकन पर क्लिक करना है और एम पी फोर से download कर लेना है। फिर दोबारा इस video को video को काइनमास्टर पर इंपोर्ट करना है और इसे कुछ इस तरह से जूम करना है ताकि इसका लोगो ना दिखे और फिर एक्सपोर्ट कर लेना है। अब आते हैं लास्ट स्टेप पे, how to upload. आपने video भी एडिट कर ली, सबटाइटल भी जनरेट कर लिया। पर अब इस video को YouTube पर upload कैसे करें ताकि video पर copyright क्लेम ना आए? इसके लिए सबसे पहले आपको video को upload करना है, video का टाइटल लिखना है, उसके बाद डिस्क्रिप्शन पर इस पॉडकास्ट के मेन ओनर की video का लिंक मेंशन करना है और नीचे कुछ इस तरह से डिस्क्रिप्शन लिखनी है। ये है। video में टैग एंड प्लेलिस्ट ऐड करने के बाद उसे upload कर दिया और लाखों में व्यूज़ पाए।
करते हैं दोस्तों video पसंद आई होगी। अगर video पसंद आई तो एक लाइक कर दीजिएगा, channel पर नए हैं तो channel को subscribe कर लीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।